Good morning students. BSc part first की ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के यूनिट स्टीरियो केमिस्ट्री या त्रिविम रसायन हम पढ़ रहे हैं और इसकी अपनी पिछली दो वीडियोस में हमने बात की थी ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म के बारे में, प्रकाशिक सक्रियता के बारे में, और हमने देखा था कि ऑप्टिकल एक्टिविटी क्या होती है, प्रकाशिक सक्रियता क्या है और इस ऑप्टिकल एक्टिविटी को शो करने के लिए यानी किसी भी यौगिक के द्वारा प्रकाश के समतल ध्रुवित प्रकाश के तल को रोटेट करने के लिए, उसके घूर्णन के लिए, ऑप्टिकल एक्टिविटी के लिए क्या-क्या कंडीशंस होनी चाहिए, जिसमें हमने बात की थी कि स्टीरियो जेनिक सेंटर होना चाहिए, यानी कि अणु में किसी न किसी कायरल कार्बन की उपस्थिति होनी चाहिए, एसिमेट्रिक कार्बन होना चाहिए और दूसरा उसमें किसी भी तरह की एलिमेंट ऑफ सिमेट्री जैसे कि सममिति तल, जैसे सममिति अक्ष या फिर इन्वर्जन पॉइंट या सममिति बिंदु नहीं होना चाहिए। फिर हमने बात की कि ये जो ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड्स होते हैं ये दो इनएंशियोमेरिक फॉर्म्स में पाए जाते हैं। दो प्रकाशिक समावयवी संभव हैं, एक वो जो प्रकाश के तल को दाहिनी ओर यानी कि डेक्स्ट्रो रोटेटरी जो दक्षिणावर्ती घूर्णन करते हैं या क्लॉकवाइज रोटेशन करते हैं, दूसरा जो एंटी क्लॉकवाइज घुमा देते हैं प्रकाश के समतल ध्रुवित प्रकाश के तल को, उन्हें हम कहते हैं लीवो रोटेटरी कंपाउंड्स। इसी क्रम में आज हम बात करेंगे asymmetric synthesis के बारे में। जैसा कि नाम से ही संकेत मिल रहा है, असममित का संश्लेषण या एसिमेट्रिक का सिंथेसिस। asymmetric synthesis में हम किसी भी सिमेट्रिक कंपाउंड से, सिमेट्रिक मॉलिक्यूल से एसिमेट्रिक मॉलिक्यूल का निर्माण करते हैं। हम किसी भी ए कायरल मॉलिक्यूल से किसी नए कायरल मॉलिक्यूल को सिंथेसाइज करते हैं। किसी भी ऑप्टिकली इनएक्टिव कंपाउंड से ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड का संश्लेषण करते हैं। डेफिनेशन देखें तो asymmetric synthesis और stereoselective synthesis is a chemical reaction in which one or more new elements of chirality are formed in a substrate molecule and which produces the stereoisomeric products, enantiomeric or diastereomeric products in either equal or unequal amounts. Production of a specific enantiomer from achiral compound or racemic mixture, ये इसका सेकंड स्टेप है। पहले हम asymmetric synthesis करते हैं और फिर सेकंड स्टेप करते हैं कि रेसिमिक मिक्सचर से पर्टिकुलर या किसी स्पेसिफिक एनेंशियोमर को सेपरेट आउट करते हैं। एब्सोल्यूट सिंथेसिस और partial asymmetric synthesis takes place enantiospecific synthesis.
The direct synthesis of an optically active substance from inactive substance with or without the use of optically active reagents is called as asymmetric synthesis. Production of a specific enantiomer from achiral compound or racemic mixture. A laboratory synthesis of a chiral compound from achiral or racemic starting materials alone always gives a racemic mixture of enantiomers. तो जैसे कि हम कह रही हैं असममित संश्लेषण किसी सममित अणु से एक असममित अणु का निर्माण करना। इस असममित अणु का जब निर्माण होता है, संश्लेषण होता है, तो दोनों तरह के विन्यासों के बनने की पूरी पूरी संभावना रहती है, डी और एल विन्यास। और इससे क्या होता है कि हमें उत्पाद के रूप में रेसिमिक मिश्रण प्राप्त होता है। इस रेसिमिक मिश्रण को प्राप्त करने की या असममित संश्लेषण की दो पाथवेज होते हैं, एक बाय सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन और दूसरा बाय एडिशन रिएक्शन, प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं और दूसरा है योगात्मक अभिक्रियाएं। प्रतिस्थापन अभिक्रिया या सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में जैसे हम एग्जांपल ले रहे हैं प्रोपियोनिक एसिड का, ये प्रोपियोनिक एसिड में हम देख रहे हैं कि जो ये सेंट्रल कार्बन है ये एक प्रोकायरल सेंटर है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये जो दो हाइड्रोजन है, अगर एक हाइड्रोजन को हम रिप्लेस कर दें, जैसे कि यहाँ ब्रोमीन से हम इसको रिप्लेस करवा रहे हैं with reaction, by the reaction with bromine, तो जब एक हाइड्रोजन, ये जो अल्फा हाइड्रोजन है यानी कार्बोक्सिलिक ग्रुप के एडजेसेंट पोजीशन वाला जो कार्बन है उस पे उपस्थित एक हाइड्रोजन को यदि हम रिप्लेस कर दें ब्रोमीन के द्वारा, तो हम क्या देखेंगे कि अब बनने वाले इस प्रोडक्ट में जो कार्बन है इसकी चारों वैलेंसी चार अलग-अलग ग्रुप के द्वारा सेटिस्फाइड हो रही है, methyl group, hydrogen, carboxylic group and bromine. तो इस तरह से अब जो ये कार्बन है जिसे हमने स्टार से शो किया है ये कैसा है, कायरल कार्बन। तो प्रो कायरल कार्बन ने अपनी नेक्स्ट स्टेप में आफ्टर सब्स्टिट्यूशन हमें दिया कायरल मॉलिक्यूल, इसीलिए हम इसे कहते हैं प्रो कायरल सेंटर। और ये हमने asymmetric synthesis किया सब्स्टिट्यूशन के द्वारा। यहाँ हमें जो प्रोडक्ट मिला है अल्फा ब्रोमोप्रोपियोनिक एसिड, ये अल्फा ब्रोमोप्रोपियोनिक एसिड की दोनों फॉर्म्स हमें मिल रही हैं, डी और एल या प्लस और माइनस, यानी डेक्स्ट्रो और लीवो दोनों रूपों में ये मिल रहा है, जो वास्तव में क्या है, रेसिमिक मिक्सचर।
दूसरा पाथवे है योगात्मक अभिक्रियाओं का। कई बार योगात्मक अभिक्रियाओं के द्वारा भी हम असममित संश्लेषण करते हैं। जैसे हम ये ले रहे हैं यहाँ पर एसिटल्डिहाइड और इस एसिटल्डिहाइड की हाइड्रोजन साइनाइड के साथ हम न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन करवा रहे हैं या नाभिक स्नेही योगात्मक अभिक्रिया करवा रहे हैं और एज ए प्रोडक्ट हमें मिल रहा है साइनोहाइड्रिन। इस साइनोहाइड्रिन का जब जल अपघटन या हाइड्रोलिसिस कराते हैं तो हमें प्रोडक्ट के रूप में प्राप्त होता है लैक्टिक एसिड। ये जो साइनोहाइड्रिन बना, जब इसका हाइड्रोलिसिस कराया तो ये साइनाइड जो ग्रुप है ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, कार्बोक्सिलिक ग्रुप में। ये क्लियर यहाँ पे स्लाइड में नहीं आ पाया है, ये एक्चुअली में प्रोडक्ट हमें मिल रहा है C S three C H O H और कार्बन पे C O O H, lactic acid हमें यहाँ पर मिला है। इसी तरह से कुछ कंपाउंड्स ऐसे भी होते हैं जो हमें रिडक्शन पर इस तरह से रेसिमिक मिक्सचर देते हैं। वहाँ पर हमें सब्सटीट्यूशन या एडिशन की ज़रूरत नहीं होती, सीधे रिडक्शन पे हमें ऐसा मिलता है। जैसे ये कंपाउंड हम ले रहे हैं C S three C O C O O H, इसका जब हम रिडक्शन करा रहे हैं तो एज ए प्रोडक्ट हमें फिर से लैक्टिक एसिड और लैक्टिक एसिड का रेसिमिक मिक्सचर हमें यहाँ पर प्राप्त होता है। जो अभी हमने रिएक्शंस देखी लैक्टिक एसिड का बनना योगात्मक अभिक्रियाओं के द्वारा, यहाँ लैक्टिक एसिड जो बना है उत्पाद वो वास्तव में रेसिमिक मिश्रण होता है, रेसिमिक मिक्सचर होता है जिसमें दोनों इनैंशियोमर की बराबर बराबर मात्रा होती है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट के रेशियो में होते हैं। लेकिन कई बार कुछ रिएक्शंस की ऐसी विशेष परिस्थितियाँ हों या कोई पर्टिकुलर रिएजेंट की उपस्थिति में हम अभिक्रिया करवाते हैं तो क्या होता है कि किसी एक मिक्सचर में किसी एक इनैंशियोमर की ज़्यादा मात्रा प्राप्त होती है और अब वो कंपाउंड जैसे रेसिमिक मिक्सचर तो कैसा होता है, ऑप्टिकली इनएक्टिव। क्यों? क्योंकि दोनों का अमाउंट बराबर है, तो एक इनैंशियोमर जितना प्रकाश को एक दिशा में रोटेट करेगा दूसरा इनैंशियोमर उसको उतना ही अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करेगा और इसकी वजह से क्या हो जाएगा, पूरा जो हमारा मिक्सचर है वो ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं होता। जैसे हम रिएक्शन करा रहे हैं बेंजल्डिहाइड की एच सी एन के साथ, तो यहाँ पहले प्रोडक्ट के रूप में हमें साइनोहाइड्रिन मिला, जैसे कि अभी एसिटल्डिहाइड के साथ मिला था, फिर हाइड्रोलिसिस कराने पे हमें मैंडेलिक एसिड मिला। ये जो मैंडेलिक एसिड मिला है, जब हमने प्लस क्विनीन की उपस्थिति में रिएक्शन कराई तो हमें जो प्रोडक्ट मिला मिक्सचर, उसमें 54.7% डी है और 45.3% एल है। जबकि जब हम माइनस क्विनीन की उपस्थिति में कराते हैं तो हमें जो साइनोहाइड्रिन मिलता है उसका हाइड्रोलिसिस कराने पर जो एसिड मिला मैंडेलिक एसिड, उसमें 48.5 परसेंट डी और 51.5 परसेंट एल होता है। तो हमने ये देखा यहाँ पर कि जब हम डेक्स्ट्रो यानी कि प्लस फॉर्म लेते हैं क्विनीन की तो हमें डी उत्पाद या डेक्स्ट्रो उत्पाद ज़्यादा मिलता है, और जब हम एल या माइनस क्विनीन की उपस्थिति में कराते हैं तो हमें लीवो प्रोडक्ट ज़्यादा मात्रा में प्राप्त होता है। अब बात करते हैं resolution के बारे में कि किस तरह से ये जो रेसिमिक मिश्रण हमें मिला या आ, कम या अधिक मात्रा बराबर बराबर का रेसिमिक मिक्सचर ना मिल करके हमें सिंपल इनेंशियोमर्स का मिश्रण मिलता है, तो उससे हम कैसे resolution करते हैं, इनेंशियोमर्स को कैसे सेपरेट आउट करते हैं, दोनों को पृथक कैसे करते हैं, इसे हम कहते हैं resolution या वियोजन। यहाँ पे वियोजन की विधियाँ कई तरह की हैं, उनको देखने से पहले हमें ये देखना है, ये समझना है कि इनेंशियोमर्स के सभी फिजिकल और केमिकल गुण बिल्कुल समान होते हैं। जैसे हमने पहले भी बात की थी इनेंशियोमर्स की, तो बताया था कि melting points, boiling points, refractive index और इसके अलावा डेंसिटी, ये सारी चीज़ें इनकी कैसी होती हैं, सेम होती हैं। इसी तरह से केमिकल प्रॉपर्टीज सेम होती है, इनके I R absorption, N M R में जो पीक्स होती हैं, ये सब एग्जैक्टली सेम होती हैं। तो फिर इनके सेपरेशन का तरीका थोड़ा सा टिपिकल हो जाता है। यहाँ कई तरह के मेथड्स हैं, इनमें सबसे पहला मेथड हम लेते हैं यांत्रिक पृथक्करण या मैकेनिकल सेपरेशन। ये जो मैकेनिकल सेपरेशन मेथड है, ये मेथड पाश्चर ने 1848 में दिया था और इन्होंने इसके द्वारा जो है सोड सॉरी पोटेशियम टार्ट्रेट का इन्होंने वियोजन किया था। पोटेशियम टार्ट्रेट को सबसे पहले अलग किया था। ये जो मेथड है ये इस तथ्य पर आधारित होता है कि जो क्रिस्टल्स होते हैं इनेंशियोमर्स के, उनकी जब हम क्रिस्टलोग्राफी, एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी के द्वारा देखते हैं तो इनके शेप जो हैं वो डिफरेंट होते हैं। शेप एक जैसे नहीं होते और शेप एक जैसे ना होकर के डिफरेंस क्या होता है कि दोनों एक दूसरे के मिरर इमेज होते हैं। तो हम क्या करते हैं, एक माइक्रोस्कोप की हेल्प से एक मैकेनिकल हम चिमटी मान सकते हैं, एक स्पैचुला टाइप का मान सकते हैं, उससे हम क्या करते हैं, चुन चुन कर एक मिरर इमेज वाले को या एक जो इनेंशियोमर है उसको हम सेपरेट करते हैं। तो नेचुरली ये मेथड कैसा है, बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग मेथड है और ये कन्वेंशनल मेथड एक रह गया है, आजकल ये ट्रेंड में नहीं है। ये हम यहाँ देख सकते हैं।
टार्टरिक एसिड के ये क्रिस्टल्स, तो हम क्या देख रहे हैं टार्टरिक एसिड के क्रिस्टल्स की शेप कि ये अगर एक डी फॉर्म है, एक एल फॉर्म है, तो दोनों कैसे हैं, एक दूसरे के मिरर इमेजेस हैं। तो इस तरह से सोडियम अमोनियम टार्ट्रेट, ये इसके राइट हैंडेड क्रिस्टल्स हैं और ये इसके लेफ्ट हैंडेड क्रिस्टल्स। नेक्स्ट है क्रोमेटोग्राफिक मेथड। क्रोमेटोग्राफिक मेथड में क्या होता है कि रेसिमिक मिक्सचर को हम किसी कॉलम पे से पास करवाते हैं और फिर एड्सॉर्बेंट यूज़ करते हैं। तो क्या होता है कि ये जो रेसिमिक मिक्सचर के दोनों इनेंशियोमर्स हैं उनमें से किसी एक की उस एड्सॉर्बेंट के प्रति जो एफिनिटी है वो ज़्यादा होती है, तो ज़्यादा देर तक वो वहाँ रहेगा और दूसरा जो है कम एफिनिटी होने के कारण दोनों को हम इजीली सेपरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट है chemical method. Chemical method chemical reactions पे बेस्ड है और इसमें हम क्या करते हैं कि यदि जो रेसिमिक मिक्सचर है वो एसिडिक है तो उसमें बेस मिला करके, और यदि रेसिमिक मिक्सचर किसी बेस का है तो उसमें एसिड मिला करके हम सॉल्ट बना लेते हैं और इसीलिए इस मेथड को हम कहते हैं सॉल्ट फॉर्मेशन मेथड। जैसे ये कोई रेसिमिक मिक्सचर है, सपोज़ कि लैक्टिक एसिड का है, जैसे हमने अभी देखा था लैक्टिक एसिड हमें मिलता है, मैंडेलिक एसिड हमें मिलता है, तो यदि लैक्टिक एसिड का सपोज़ हम माने कि ये रेसिमिक मिक्सचर है, यानी कि इसमें डी भी है और एल इनेंशियोमर भी है, तो चूँकि ये एसिड का रेसिमिक मिक्सचर है तो हम इसमें थोड़ा सा बेस मिलाएंगे। अब जो बेस हम मिलाते हैं ये डी भी हो सकता है और एल भी हो सकता है। तो मान लीजिए कि हमने डी बेस इसमें मिलाया तो सॉल्ट किस तरह से बनेगा, डी एसिड डी बेस और एल एसिड डी बेस, ये सॉल्ट्स यहाँ बनेंगे। इसी तरह से अगर हम इसमें एल बेस मिलाएं तो सॉल्ट्स कैसे बनेंगे, D acid L base, L acid L base. अब ये जो दोनों सॉल्ट्स बने हैं पहली बार में और दूसरी बार में जो दोनों सॉल्ट्स बने हैं ये एक दूसरे के क्या हैं, विवरिम समावयवी या डायस्टीरियोमर्स हैं, फर्स्ट और सेकंड और इसी तरह से थर्ड और फोर्थ। तो फिर हम इनको क्या कर सकते हैं, क्रिस्टलाइजेशन के द्वारा इनको सेपरेट कर सकते हैं। इसी तरह से जैसे मान लीजिए कार्बोनिल ग्रुप हमारे पास में है, ऐसा कोई रेसिमिक मिक्सचर है कि जिसमें कार्बोनिल ग्रुप हो, तो हम क्या करेंगे, उसकी हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करा के इस तरह से हाइड्राजोन बना लेंगे और फिर उनका प्रभाजी क्रिस्टलन करके सेपरेट कर लेंगे और फिर हाइड्रोलिसिस के द्वारा सेपरेट कर लेंगे।
नेक्स्ट है बायोकेमिकल मेथड या एंजाइमेटिक मेथड। इस मेथड में क्या होता है, हम किसी एंजाइम का, माइक्रो ऑर्गेनिज्म का, बैक्टीरिया, मोल्ड, फंजाई किसी का भी हम यूज़ करते हैं और उसको रेसिमिक मिक्सचर में डालते हैं। रेसिमिक मिक्सचर के सॉल्यूशन में हम जब इन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को डालेंगे तो क्या होगा, वो किसी एक इनेंशियोमर को डिस्ट्रॉय कर देगा, ख़त्म कर देगा और क्या होगा, उस सॉल्यूशन में पूरी तरह से दूसरा इनेंशियोमर बचा रहेगा। जैसे ये separation of racemic mixture of acetyl phenyl alanine by reacting it with paratoluidine catalysed by an enzyme called papain gives paratoluidine derivative of acetyl L phenyl alanine and leaves unchanged acetyl D phenyl alanine. तो हमने देखा कि जब हम ये एंजाइम पेपेन डालते हैं तो क्या होता है, जो एल फॉर्म है वो तो ख़त्म हो जाती है और अनचेंज रहती है कौन सी फॉर्म, डी फॉर्म। तो डी फिनाइल एलेनिन हम इससे प्राप्त कर सकते हैं। इसी का दूसरा एग्जाम्पल हम देखते हैं, पेनिसिलियम ग्लॉकम। जब हम ये लेते हैं, मोल्ड है ये एक, इसको हम लेकर क्या करते हैं, अमोनियम टार्ट्रेट के रेसमिक मिक्सचर में डालते हैं तो ये डी फॉर्म को फिनिश कर देता है, ख़त्म कर देता है, नष्ट कर देता है और एल अमोनियम टार्ट्रेट शेष रह जाता है, जिसे क्रिस्टलाइजेशन के द्वारा हम प्राप्त कर लेते हैं। अब इसमें क्या प्रॉब्लम्स आती हैं इस मेथड में कि एक तो इसमें बैक्टीरिया या पर्टिकुलर किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म का सिलेक्शन करना ये थोड़ा टिपिकल काम हो जाता है। दूसरा, ये जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, बैक्टीरिया हैं, ये डाइल्यूट सॉल्यूशन में ही ग्रो कर पाते हैं। तो अगर डाइल्यूट सॉल्यूशन हम यूज़ कर रहे हैं तो after the completion of biochemical reaction या जब एक फॉर्म पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो गई, दूसरी फॉर्म हमें उस सॉल्यूशन से निकालनी है तो वो प्रोसेस फिर से कैसा हो जाता है, टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है। और तीसरी चीज़ कि हम इसे इकोनॉमिकली भी बेटर मेथड नहीं कह सकते, क्योंकि एक फॉर्म हमारी जो इनेंशियोमर की थी वो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुकी है, ख़त्म हो चुकी है, तो कॉस्ट जो है वो इसकी काफ़ी ज़्यादा बैठती है। Thank you.